दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों समाजशास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों के अंतर्गत इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे प्राथमिक अवधारणाओं से संबंधित प्रश्नों को। इसमें हम सामाजिक समूह यानी सोशल ग्रुप से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। ये वीडियो समाजशास्त्र विषय से आयोजित पीजीटी परीक्षा, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और NET JRF के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं सामाजिक समूह से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा एक सामाजिक समूह के निर्माण में आवश्यक तत्व है? देखिए ऑप्शन है आपके प्रयोग, अवलोकन, अंतःक्रिया या फिर खोज। तो आपको बताना है कि सामाजिक समूह यानी सोशल ग्रुप के निर्माण में आवश्यक तत्व कौन सा है। तो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी, अंतःक्रिया। आप देख सकते हैं इस प्रश्न की व्याख्या कि सामाजिक समूह व्यक्तियों का ऐसा संगठन होता है जहां पर सामाजिक संबंध पाया जाता है। लेकिन एक प्रसिद्ध समाजशास्त्री आर के मर्टन का कहना है कि क्षणिक सामाजिक संबंध समूह को विकसित नहीं करते हैं। वस्तुतः समूह के निर्माण के लिए सदस्यों के बीच पाई जाने वाली अंतःक्रिया यानी इंटरेक्शन एंड सामाजिक संबंधों में बारंबारता यानी इंटरेक्शन और frequency of repetition of social relations और अस्थायित्व समूह के ढांचे को स्पष्ट करता है। मर्टन के अनुसार सामाजिक समूह के मुख्य तत्व क्या हैं? ये हैं दो या दो से अधिक व्यक्तियों का होना, कुछ हद तक अस्थायी और बार-बार होने वाली सामाजिक अंतःक्रिया और समूह के सदस्य अपने आप को निश्चित समूह के सदस्य माने और बाहरी लोग भी उन्हें उस समूह के सदस्य माने। दोस्तों सामाजिक समूह के निर्माण के आवश्यक तत्वों में एक से अधिक व्यक्तियों का होना, सामान्य लक्ष्य या उद्देश्य, अंतःक्रिया, सापेक्षिक स्थायित्व, सामाजिक पहचान, व्यवहार का एक निश्चित नियम, ऐच्छिक सदस्यता और सामाजिक संरचना है। तो याद रखिएगा दोस्तों, सामाजिक समूह के निर्माण में आवश्यक तत्व अंतःक्रिया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक सामाजिक समूह के निर्माण में आवश्यक तत्व नहीं है? देखिए ऑप्शंस हैं आपके एक से अधिक व्यक्ति, खोज, सामान्य लक्ष्य और अंतःक्रिया। तो इसमें आप देख सकते हैं एक से अधिक व्यक्ति, सामान्य लक्ष्य, अंतःक्रिया, एक निश्चित नियम, ऐच्छिक सदस्यता, ये सभी सामाजिक समूह के निर्माण के आवश्यक तत्वों में शामिल हैं। जबकि खोज जो है दोस्तों ये सामाजिक समूह के निर्माण में शामिल नहीं है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व समूह निर्माण में नहीं है? देखिए, व्यक्तियों की संख्या, अनौपचारिक या औपचारिक सदस्यता, विविध समग्र या संबंधों का एक अस्थायी प्रतिमान। तो सही उत्तर है दोस्तों, विविध समग्र जो है ये समूह निर्माण में शामिल तत्व नहीं है, जबकि व्यक्तियों की संख्या, अनौपचारिक सदस्यता और संबंधों का एक अस्थायी प्रतिमान ये समूह निर्माण के आवश्यक तत्वों में शामिल हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सामाजिक समूह या सोशल ग्रुप की मौलिक विशेषता क्या है? देखिए, शारीरिक सामीप्य, स्तरीकरण, समुदाय और संस्था। तो इसमें आप देख लीजिए दोस्तों, फिजिकल प्रॉक्सिमिटी यानी शारीरिक सामान्यता, सामीप्यता सामाजिक समूह की विशेषता है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, शारीरिक सामीप्य जो है ये सामाजिक समूह की मौलिक विशेषता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, क्षेत्रीय समूह, हितों के प्रति चेतन समूह, निश्चित संगठन बनाने वाले समूह और अनिश्चित संगठन बनाने वाले समूह, ये वर्गीकरण किस विद्वान द्वारा दिया गया है? देखिए, मैकाइवर और Page, Kingsley Davis, R K Merton या फिर बी आर स्टीड ने। तो सही उत्तर है दोस्तों, देखिए संगठन के जो है ये वर्गीकरण मैकाइवर और पेज द्वारा दिया गया है। मैकाइवर और पेज ने समाज में पाए जाने वाले सभी समूहों को तीन भागों में बांटा है, जो इस प्रकार से हैं। आप देख सकते हैं कि क्षेत्रीय एकता वाले समूह, हितों के प्रति चेतन लेकिन अनिश्चित संगठन वाले समूह और अपने हितों के प्रति जागरूक समूह जिसमें निश्चित संगठन भी होता है। आप देख सकते हैं कि क्षेत्रीय एकता वाले समूह साधारणतः एक निश्चित क्षेत्र में पाए जाते हैं, इनकी कुछ क्षेत्रीय विशेषताएं होती हैं। ऐसे समूहों के हित अत्यंत व्यापक होते हैं। सदस्यों के जीवन में एक प्रकार की समानता देखने को मिलती है। नगर, गांव, समुदाय, पड़ोसी इत्यादि इसके उदाहरण हैं। हितों के प्रति जागरूक लेकिन अनिश्चित संगठन वाले समूहों में अपने हितों के प्रति एक किस्म की जागरूकता तो पाई जाती है, लेकिन साधारणतया इसमें निश्चित संगठन का अभाव पाया जाता है। भीड़, जात या अभिजात वर्ग, प्रवासी समूह, प्रजाति समूह इस प्रकार के समूहों का अच्छा उदाहरण है। हितों के प्रति जागरूक समूह में अपने हितों के प्रति स्पष्ट जागरूकता पाई जाती है, साथ ही उसमें संगठन और संरचना भी पाई जाती है जिसमें संगठन का अभाव होता है। दोस्तों, ऐसे समूह जो होते हैं वो परमानेंट नहीं होते हैं, ये अस्थायी प्रकृति के होते हैं और प्रायः उद्देश्य पूर्ति के उपरांत टूट जाते हैं। चर्च, राज्य, परिवार, मजदूर संघ, मित्र मंडली, क्लब ऐसे समूहों के उदाहरण हैं।
अब आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। जिन समूहों की प्रकृति अस्थायी होती है और जो उद्देश्य पूर्ति के उपरांत टूट जाते हैं, उन्हें किस प्रकार के संगठन कहा जाता है? देखिए, अनिश्चित संगठन वाले समूह, निश्चित संगठन वाले समूह, हितों के प्रति चेतन समूह या फिर प्राथमिक समूह। तो आप जानते हैं दोस्तों, जिन समूहों की प्रकृति अस्थायी होती है उनमें हितों के प्रति वो चेतन समूह कहलाते हैं। ऐसे समूह उद्देश्य पूर्ति के उपरांत टूट जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, समाजशास्त्री मानदंड के अनुसार निम्न में से कौन समूह की रचना दर्शाता है? देखिए, धनी वर्ग, कॉलेज विद्यार्थी, सेवानिवृत्त व्यक्तियों की समिति या टाटा इस्पात कंपनी। तो सही उत्तर है कॉलेज के विद्यार्थी। दोस्तों, समूह के अंतर्गत हम विचारों, क्रियाओं का आदान प्रदान करते हैं। सभी सदस्यों के बीच एक प्रकार की पारस्परिकता पाई जाती है। जब तक समूह के सभी सदस्यों के बीच सामाजिक अंतःक्रिया नहीं होती, तब तक उस जनसमूह को सामाजिक समूह नहीं कहा जा सकता। यही कारण है कि किसी मेले या भीड़ को सामाजिक समूह नहीं कहा जा सकता। चूँकि कक्षा के अंतर्गत विद्यार्थियों के बीच विचारों और क्रियाओं का आदान प्रदान होता है, इसलिए कक्षा को सामाजिक समूह कहा जा सकता है। मैकाइवर और पेज और आर के मार्टन ने इस तथ्य पर कुछ विशेष ही बल दिया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने सामाजिक समूहों का वर्गीकरण ऊर्ध्व और क्षैतिज में किया है? तो आप देख लीजिए, सही उत्तर है एच मिलर। दोस्तों, सोशल ग्रुप्स का वर्गीकरण एच मिलर ने ऊर्ध्व और क्षैतिज यानी वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल के रूप में किया है। तो याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। एच मिलर ने सामाजिक समूहों का वर्गीकरण वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल के रूप में किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, इनमें से किस विचारक ने अर्ध समूह की अवधारणा को प्रतिपादित किया है? आपको बताना है। ऑप्शन है कूले, समनर, मीड और बोटोमार। तो सही उत्तर ऑप्शन डी बोटोमोर। दोस्तों, प्रसिद्ध विचारक और समाजशास्त्री बोटोमोर ने अर्ध समूह की अवधारणा को प्रस्तुत किया है। अर्ध समूह क्या होता है? तो अर्ध समूह व्यक्तियों का ऐसा समूह होता है जिसमें सामाजिक संबंध नहीं के बराबर होता है। संभवतः इसका प्रयोग सर्वप्रथम इंग्लैंड के समाजशास्त्री मॉरिस जिन्सबर्ग ने 1934 में अपनी पुस्तक sociology में किया था। उसके बाद टीबी बोटोमोर ने इसकी चर्चा की, आर के मार्टन ने भी इसकी बहुत अधिक चर्चा की। बस अथवा रेलवे स्टेशन पर एकत्र भीड़ को बोटोमोर ने अर्ध समूह की श्रेणी में रखा है क्योंकि इनमें सामाजिक संबंध नहीं के बराबर होता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, श्रोतागण, बस यात्री तथा फुटबॉल मैच देख रहे लोगों का समूह किस प्रकार का समूह है? देखिए, सहयोगी समूह, समुच्चय, सामाजिक समूह या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है दोस्तों, श्रोतागण, बस यात्री और फुटबॉल मैच देख रहे लोगों का समूह समुच्चय यानी सेट का उदाहरण है। तो याद रखिएगा दोस्तों, श्रोतागण, ऑडियंस, बस यात्री और फुटबॉल मैच देख रहे लोगों का समूह एक समुच्चय का उदाहरण है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सामाजिक समूह या सोशल ग्रुप के जो है किन आधारों पर निर्मित होते हैं? ऑप्शन देखिए, दो या दो से अधिक सदस्यों के बीच अंतः संबंध और अंतःक्रिया, लोगों के आपसी संबंधों की चेतना, दो या दो से अधिक व्यक्तियों का संग्रहित होना। तो सही उत्तर क्या है दोस्तों? सामाजिक समूह या सोशल ग्रुप के निर्मित होने का आधार दो या दो से अधिक सदस्यों के बीच अंतः संबंध और लोगों की आपसी संबंधों की चेतना। ए और बी दोनों सही हैं, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो याद रखिएगा दोस्तों, सामाजिक समूह व्यक्तियों का ऐसा समूह है जिसके अंतर्गत व्यक्तियों के बीच एक दूसरे के साथ परस्पर अंतःक्रिया की प्रक्रिया चलती है। ये तभी संभव है जब लोग एक दूसरे को जानते हों। चूँकि भीड़ के अंतर्गत सभी लोग एक दूसरे को नहीं जान पाते, इसलिए सभी के बीच सामाजिक अंतःक्रिया नहीं हो पाती, इसलिए भीड़ को सामाजिक समूह नहीं कहा जा सकता। सामाजिक अंतःक्रिया की प्रमुख विशेषता ये है कि इसके अभाव में मनुष्यों के किसी भी प्रकार के समूह को सामाजिक अर्थ में, समाजशास्त्रीय अर्थ में समूह नहीं कहा जा सकता है। सामाजिक अंतःक्रिया समूह का एक मूलभूत तत्व है। व्यक्तियों में एक प्रकार की ऐसी भावना पाई जाती है कि वे अंतःक्रिया के द्वारा समूह का निर्माण करते हैं और इसी भावना को जर्मन समाजशास्त्री गिडिंग्स ने प्रारूप चेतना या समचेतना यानी कॉन्शसनेस ऑफ काइंड कहा है। तो याद रखिएगा दोस्तों, दो या दो से अधिक सदस्यों के बीच अंतः संबंध, अंतःक्रिया और लोगों के आपसी संबंधों की चेतना के आधार पर सामाजिक समूह निर्मित होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नांकित में किसने प्रारूप चेतना की अवधारणा व्यक्त की है या प्रारंभ प्रारूप चेतना की अवधारणा प्रस्तुत की है? तो सही उत्तर है दोस्तों F H Giddings. F H Giddings एक जर्मन समाजशास्त्री हैं। इन्होंने प्रारूप चेतना या समचेतना, जिसको कॉन्शसनेस ऑफ काइंड कहा है, उसको प्रस्तुत किया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने समूहों को एक बंधक समूह और एक बहुबंधक समूह में वर्गीकृत किया है? देखिए, C H Cooley, Emile Durkheim, P A Sorokin या एफ टॉनिज। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, समूहों को एक बंधक समूह और बहुबंधक समूह के रूप में पी ए सोरोकिन ने वर्गीकृत किया है।
आइए जान लेते हैं कि बंधक समूह और बहुबंधक समूह क्या होते हैं। तो दोस्तों, पी ए सोरोकिन ने समूह के अंतर्गत पाए जाने वाले संबंधों के आधार पर उसे दो भागों में बांटा है, एकल बंधन समूह या, या एक कार्यात्मक समूह जिसको यूनिबांडेड या यूनिफंक्शनल ग्रुप कहा जाता है। दूसरा बहुबंधक समूह या बहुकार्यात्मक समूह जिसको मल्टी बांडेड या मल्टी फंक्शनल ग्रुप कहा जाता है। सोरोकिन ने वैसे समूह को एकल बंधन समूह कहा है जिसमें सभी लोग एक ही आधार पर एक दूसरे से जुड़े होते हैं। यदि कुछ लोग प्रजाति, लिंग, उम्र, नातेदारी, भाषा, धर्म और शिक्षा के आधार पर समूह का निर्माण करते हैं तो उसे एकल बंधन समूह कहा जाता है। सोरोकिन ने पुनः इस प्रकार के समूहों को दो भागों में बांटा है, जैव सामाजिक और कार्यात्मक समूह और सामाजिक, सांस्कृतिक और कार्यात्मक समूह। जब किसी समूह के लोग एक से अधिक प्रकार के बंधनों में बंधे होते हैं तो उसे मल्टी बांडेड या बहुबंधन कहा जाता है। जैसे परिवार के बहुबंधन समूह है क्योंकि उसके सदस्य विभिन्न आधारों पर एक दूसरे से जुड़े होते हैं। परिवार में पति पत्नी यदि वैवाहिक आधार पर तो पिता पुत्र भाई बहन रक्त संबंधों के आधार पर आपस में जुड़े होते हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों, पी ए सोरोकिन ने समूहों को एक बंधक समूह और बहुबंधक समूह में वर्गीकृत किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक बंधक और बहुबंधक समूहों का परिचय समाजशास्त्री साहित्य में किसने कराया था? तो सही उत्तर है महत्वपूर्ण अर्थशास्त्री हैं P A Sorokin. P A Sorokin ने दोस्तों जो है <clears throat> समूहों को एक बंधक और बहुबंधक समूह में वर्गीकृत किया है। अगले प्रश्न पर आते हैं, जॉर्ज सिमेल का समूह कलन एकल, द्विक और त्रिक के रूप में वर्गीकरण किस पर आधारित है? जॉर्ज सिमेल का समूह एकल, द्विक और त्रिक के रूप में वर्गीकरण किस पर आधारित है? देखिए, शारीरिक समीपता, सदस्यता की प्रकृति, सामाजिक संबंध या समूह का आकार। तो दोस्तों जॉर्ज सिमेल ने समूह के आकार के आधार पर समूह का एकल, द्विक और त्रिक रूप में वर्गीकरण किया है। अकेले व्यक्ति को सिमेल ने मोनाड कहा है और इसे समूह स्वीकार नहीं किया है क्योंकि समूह निर्माण के लिए कम से कम दो व्यक्तियों का होना जरूरी है। दो व्यक्तियों से मिलकर बनने वाले समूह को उन्होंने द्विक अथवा युग्म, जिसको डायड कहा जाता है, जैसे पति पत्नी या माता पिता। तीन व्यक्तियों से मिलकर बने समूह को सिमेल ने त्रिक कहा है। उन्होंने इस समूह के स्वरूप को सबसे अस्थायी माना है क्योंकि तीसरा व्यक्ति दो व्यक्तियों के मध्य संबंधों और गहनता प्रदान करता है, जैसे पति पत्नी और बच्चा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, अंतः समूह और बाह्य समूह। देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। अंतः समूह और बाह्य समूह की अवधारणा को किसने एक साथ प्रतिपादित किया है? तो दोस्तों विलियम ग्राहम समनर ने अपनी पुस्तक जन रीतियाँ यानी फोकवेज में दो प्रकार के सामाजिक समूहों का वर्णन किया है। तो यहाँ पर लेकिन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने इस प्रश्न को अपने मूल्यांकन से बाहर कर दिया था। इसमें समनर हैं भी और एन सी ई आर टी ग्यारहवीं कक्षा की जो समाजशास्त्र का परिचय पुस्तक है उसमें दिया है कि समनर ने दोस्तों डब्ल्यू जी समनर ने अंतः समूह और बाह्य समूह की अवधारणा एक साथ प्रस्तुत की है। दोस्तों देखिए दो प्रकार के सामाजिक समूह होते हैं, अंतः समूह और बाह्य समूह। सभी समाजों में ये दोनों प्रकार के समूह पाए जाते हैं। अंतः समूह हम ग्रुप यानी we group और मेरा समूह है। इसकी तुलना बाह्य समूह या वे समूह दे ग्रुप या दूसरों के समूह से की जाती है। अंतः समूह की अवधारणा का प्रयोग सबसे पहले डब्ल्यू जी समनर ने 1907 में अपनी पुस्तक फोकवेज यानी जनरीतियाँ में किया है। डॉक्टर जे पी सिंह ने अपनी पुस्तक समाजशास्त्र अवधारणाएं और सिद्धांत में लिखा है कि सदस्यों के बीच घनिष्ठता और सामाजिक दूरी के आधार पर समूह को दो भागों में बांटा जा सकता है, अंतः समूह यानी इन ग्रुप और बाह्य समूह यानी आउट ग्रुप। बहुत सारे लेखकों ने ये लिखा है कि समूह का वर्गीकरण समनर विलियम जी समनर ने दिया है, जो सही नहीं है। समनर ने अपनी पुस्तक फोकवेज में केवल अंतः समूह की अवधारणा का ही जिक्र किया था, जिसके आधार पर बाद में अन्य लोगों ने बाह्य समूह की बात की है। लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश ने अपने उत्तर कुंजी से इस मूल्यांकन को बाहर कर दिया है। आप देख सकते हैं समनर को अंतः समूह यानी इन ग्रुप और समूह केंद्रितता इथनोसेंट्रिज्म की अवधारणाएं गढ़ने का श्रेय है। लेस्टर वार्ड ने समूह के विभिन्न स्वरूपों को ध्यान में रखकर उसे मुख्य रूप से दो भागों में बांटा है, वॉलंटरली ग्रुप और अनिवार्य समूह। और तीसरा है आर के मर्टन ने सदस्यता के आधार पर समूह को दो भागों में बांटा है, सदस्यता समूह और गैर सदस्यता समूह। और बियर स्टीड ने अपनी पुस्तक द सोशल आर्डर में समूह की तीन विशेषताओं की चर्चा की है, समता की चेतना, सामाजिक अंतःक्रिया और सामाजिक संगठन। इन्हीं विशेषताओं की उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर उन्होंने चार प्रकार के समूहों का उल्लेख किया है। एक तो सांख्यिकी समूह, समजाति या सममिति सहयोगी समूह, सामाजिक समूह और सहचारी या सहयोगी समूह। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने सामाजिक समूह का वर्गीकरण अंतः समूह और बाह्य समूह में किया है? आपको बताना है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए कि किसने सामाजिक समूह का वर्गीकरण अंतः समूह और बाह्य समूह में किया है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर समनर होना चाहिए, लेकिन कहीं भी कोई भी क्लियरिटी नहीं है।
क्योंकि कई विचारक मानते हैं कि समनर ने केवल अंतः समूह का वर्णन किया है, इसलिए इस प्रश्न को मूल्यांकन से बाहर किया गया था लोक सेवा आयोग द्वारा, और अन्य जो भर्ती बोर्ड हैं वो भी इसको सही नहीं मानते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अंतः समूह और बाह्य समूह का वर्गीकरण किसने दिया है? तो डब्ल्यू जी समनर ने। और ये प्रश्न राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा पूछा गया था। इसमें समनर को लोक सेवा आयोग राजस्थान ने सही उत्तर माना है कि अंतः समूह और बाह्य समूह का वर्गीकरण डब्ल्यू जी समनर ने किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अंतः समूहों और बाह्य समूहों में अंतर किसने किया है? तो आप जान लीजिए कि ये प्रश्न दोस्तों डब्ल्यू जी समनर होना चाहिए, लेकिन आप देखिए समनर ही सही उत्तर हैं, क्योंकि लोक सेवा आयोग ने एक बार अपने उत्तर कुंजी में विकल्प ए को सही समनर को माना है और एक बार इसने समनर को सही नहीं माना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अंतः समूह और बाह्य समूह की अवधारणा किसने प्रस्तुत की है? तो ये समनर ने। और क्लियर कर लीजिए कि राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित परीक्षा में समनर को जो है अंतः समूह और बाह्य समूह की अवधारणा देने का श्रेय माने मानते हुए इस प्रश्न का उत्तर समनर माना गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आप देख लीजिए कि सामाजिक समूहों के निम्नलिखित चार वर्गों में किसने विभाजित किया है। देखिए ये चार वर्ग हैं, सांख्यिकी समूह, सहयोगी समूह, सामाजिक समूह या समिति संबंधी समूह। तो सही उत्तर है रॉबर्ट बियरस्टीड। आप देख सकते हैं दोस्तों, रॉबर्ट बियरस्टीड ने सामाजिक समूह को चार वर्गों, सांख्यिकी समूह, सहयोगी समूह, सामाजिक समूह और समिति संबंधी समूह में विभाजित किया है। यही प्रश्न फिर से पूछा गया है आपसे कि किसने सामाजिक समूहों को चार श्रेणियों में विभाजित किया है? K Davis, R Bierstedt, H M Johnson या मैकाइवर एवं पेज। तो सही उत्तर ऑप्शन बी। दोस्तों सामाजिक समूहों को सांख्यिकी समूह, सहयोगी समूह, सामाजिक समूह और समिति संबंधी समूह में बियरस्टीड ने विभाजित किया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है आपको बताना है। अंतः समूह और बाह्य समूह काल्पनिक होते हैं, अंतः समूह और बाह्य समूह वास्तविक होते हैं, अंतः समूह और बाह्य समूह छोटे होते हैं या फिर अंतः समूह और बाह्य समूह बड़े होते हैं। तो इसमें दोस्तों सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा। अंतः समूह और बाह्य समूह काल्पनिक होते हैं और बियरस्टीड ने अंतः समूह और बाह्य समूह को एक दूसरे का प्रतिकूल मानकर दोनों के बीच अंतर स्पष्ट करने का प्रयास किया है। अंतः समूह वह समूह है जिसके हम सदस्य होते हैं और जिससे हमारा अपनापन होता है, जबकि बाह्य समूह ऐसा सामाजिक समूह है जिसके हम सदस्य नहीं होते हैं और इसी कारण इससे हमारा अपनापन या जुड़ाव उतना घनिष्ठ नहीं होता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने लिखा है सामाजिक वर्ग वस्तुतः समूह है, वे अपेक्षाकृत खुले होते हैं, बंद नहीं। तो इसमें ऑप्शन है M N Srinivas, F G Bailey, T Bottomore और आंद्रे बेते। तो सही उत्तर है दोस्तों टी बोटोमोर। टी बोटोमोर ने कहा है, टॉम बी बोटोमोर ने कहा है कि सामाजिक वर्ग वस्तुतः समूह है, वे अपेक्षाकृत खुले होते हैं, बंद नहीं। इस प्रश्न को अगर जो आप व्याख्या के रूप में देखेंगे दोस्तों, तो टॉम बोटोमोर ने अपनी पुस्तक sociology a guide to problems and literature में social class and social status शीर्षक के अंतर्गत लिखा है कि सामाजिक वर्ग वस्तुतः समूह होते हैं, वे अपेक्षाकृत खुले होते हैं, बंद नहीं होते हैं और उनकी बुनियाद निर्विवाद रूप से आर्थिक है, किंतु वे आर्थिक समूहों की तुलना में अधिक हैं। वे औद्योगिक समाज के समूहों की विशेषता हैं जिनका विकास सत्रहवीं शताब्दी से हुआ है। तो याद रखिएगा दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर कि सामाजिक वर्ग वस्तुतः समूह हैं, वे अपेक्षाकृत खुले होते हैं, बंद नहीं, ये टी बोटोमोर का कथन है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित जोड़े में कौन सा एक सही नहीं है, आपको बताना है। क्षेत्रीय समूह बेबर, तो ये आपका सही नहीं है। प्राथमिक समूह कूले, अंतः समूह समनर, संदर्भ समूह मर्टन। तो आप देख सकते हैं दोस्तों क्षेत्रीय और गैर क्षेत्रीय समूह की अवधारणा पार्क और बर्गेस के द्वारा दी गई है, जबकि प्राथमिक समूह की अवधारणा कूले द्वारा, अंतः समूह की अवधारणा समनर के द्वारा और संदर्भ समूह मर्टन के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने समूह की व्याख्या ओवर्ट और कोवर्ट के आधार पर की है? ऑप्शन देखिए, बोटोमोर, फेयरचाइल्ड, आगबर्न और निमकॉफ और गिटलर ने। तो सही उत्तर है गिटलर ने। दोस्तों गिटलर एक महत्वपूर्ण विचारक हैं। निर्जाति समूह के अध्ययन में गिटलर ने समूह की व्याख्या ओवर्ट और कोवर्ट के आधार पर दी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है। इसमें देखिए प्राथमिक समूह के अंतर्गत इसमें आप देखिए क्या आता है। तो प्राथमिक समूह के अंतर्गत अविभाजित हिंदू परिवार आ जाएगा। द्वितीयक समूह के अंतर्गत दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन देख लीजिए, द्वितीयक समूह के अंतर्गत जो है एम टी एन एल श्रमिक संघ आ जाएगा। आप देखिए प्राथमिक समूह में अविभाजित हिंदू परिवार, द्वितीयक समूह में एम टी एन एल श्रमिक संघ, रेफरेंस ग्रुप या संदर्भ समूह के अंतर्गत अप्रवासी विद्यार्थी की तुलना में अमेरिकी विद्यार्थी और अंतः समूह में हम भारतीय आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अविभाजित हिंदू परिवार प्राथमिक समूह का उदाहरण है, द्वितीयक समूह में एम टी एन एल श्रमिक संघ, तृतीयक समूह में अप्रवासी विद्यार्थी की तुलना में अमेरिकी विद्यार्थी और इन ग्रुप या अंतः समूह हम भारतीय आ जाएंगे।
तो दो, तीन, चार और एक ऑप्शन देखते हैं दोस्तों, दो, तीन, चार और एक ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न भी दोस्तों सूची एक का सूची दो से मिलान करने से संबंधित है। इसमें आपके अवधारणाएं और उनसे संबंधित विचारकों का मिलान करना है। प्राथमिक समूह, प्राथमिक समूह की अवधारणा सी एच कूले के द्वारा दी गई है। सांख्यिकी समूह रॉबर्ट बियरस्टीड के द्वारा। संदर्भ समूह या रेफरेंस ग्रुप ये आर के मार्टन द्वारा ये अवधारणा प्रतिपादित की गई है। और अंतः समूह और बाह्य समूह की अवधारणा ये डब्ल्यू जी समनर के द्वारा। तो देखिए ए का दूसरा, बी का चौथा, सी का पहला और डी का तीसरा। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर देखिए आपका बहुत ही महत्वपूर्ण है, दो, चार, एक और तीन हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न भी सुमेलन से संबंधित है और इसमें आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही नहीं है, आपको बताना है। बाह्य समूह समनर, इसके अलावा अंतर प्राथमिक समूह दोस्तों आप देख सकते हैं कि बाह्य समूह समनर, प्राथमिक समूह कूले, संदर्भ समूह मर्टन या मानव समूह मैक्स वेबर। तो सही कौन सा युग्म सही नहीं है? तो ये ऑप्शन डी आपका सही नहीं है। बाह्य समूह और अंत समूह की अवधारणा समनर ने, प्राथमिक समूह की अवधारणा कूले ने और रेफरेंस ग्रुप की अवधारणा मर्टन द्वारा प्रतिपादित की गई है। मानव समूह का उल्लेख मैक्स वेबर ने नहीं बल्कि होमन्स ने किया है। याद रखिएगा, मानव समूह की अवधारणा का प्रतिपादन होमन्स द्वारा किया गया है। मानव समूह में होमन्स ने तीन मुख्य अवधारणाओं और उनके मध्य अंतर संबंध के विश्लेषण को प्रस्तुत किया है। वे तीन अवधारणाएं सक्रियता, खास स्थिति में लोग क्या करते हैं, अंतःक्रिया यानी इंटरेक्शन, एक व्यक्ति की सक्रियता से दूसरे लोग कैसे प्रभावित होते हैं, और भावुकता यानी सेंटिमेंट्स, सक्रिय और अंतःक्रिया से संबंध, आंतरिक मनोवैज्ञानिक क्रिया का संकेत। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है। आप देखिए अंतर समूह, तो अंतर समूह में हम समूह या वी ग्रुप शामिल होता है। बाह्य समूह वे समूह यानी दे ग्रुप शामिल होता है। इसके अलावा लघु समूह में डायड या द्वि व्यक्ति शामिल हैं और प्रारंभिक समूह ये आमने सामने का समूह होता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर आपका हो जाएगा तीन, दो, चार और एक। ऑप्शन देख लेते हैं दोस्तों, तीन, दो, चार और एक, ये आपका सही सुमेलन है।
तो दोस्तों ये था आज का वीडियो और इस वीडियो में समाजशास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों के अंतर्गत हमने प्राथमिक अवधारणाओं से संबंधित प्रश्नों में सामाजिक समूह या सोशल ग्रुप से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व किया, जो आपके आगामी परीक्षाओं पीजीटी, जीआईसी प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और नेट जेआरएफ के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।